इस लेक्चर में हम बात करेंगे मास्किंग के ऊपर। मास्क बेसिकली होता क्या है कि आप अपनी वीडियो में से कोई भी स्पेसिफिक शेप या किसी भी डिज़ायर्ड एरिया को सिलेक्ट कर सकते हैं। शेप से मेरा मतलब है आप किसी को स्क्वायर एरिया को सिलेक्ट कर सकते हैं, आप किसी को राउंड में कर सकते हैं, या फिर अपनी मर्ज़ी की कोई भी शेप बना के उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। और ये हम करते क्यों हैं? ये बड़े एडवांस लेवल पे भी यूज़ होता है। बाज़ जगह आपका पूरा वी एफ एक्स पोर्शन में सब कुछ आप इसको मास्क करके यूज़ करना होता है, और बाज़ जगह आपको जस्ट स्पेसिफिक एरिया को सिलेक्ट करके उस पर मज़ीद काम करना होता है, उस पर मज़ीद इफ़ेक्ट डालने होते हैं, तो आप उसको मास्क के थ्रू सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे हमने पहले बात की थी कि आप प्रैक्टिस करते जाएंगे, चीज़ें नई नई एक्सप्लोर होती जाएंगी, नई नई पॉसिबिलिटीज़ आपके पास खुलती जाएंगी, तो आपके लिए एडिटिंग बहुत इंटरेस्टिंग होती जाएगी। लेकिन इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि इंटरेस्टिंग तो हो ही जाएगी, लेकिन थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड भी हो जाएगी। तो आप लोग इसकी प्रैक्टिस जितना कर सकते हैं उसको करें और हम फर्दर मास्क को एक्सप्लोर करते हैं। जी, मैं इस वक्त अपनी टाइमलाइन पर हूँ इस वक्त, और मेरे पास ये क्लिप है जिसमें एक लेडी वॉक कर रही हैं। इस क्लिप को मास्क करने के लिए या आप कह लें कि स्पेसिफिक एरिया को सिलेक्ट करने के लिए मैं इस पर क्लिक करूँगा और मेरे पास ओपेसिटी के नीचे कुछ ये शेप्स आ रही हैं और साथ में कुछ ये एक पेन टूल भी है मेरे पास। ये बेसिकली क्या करेगा आपको कि अगर मैं इस वक्त इस स्क्वायर को क्लिक करूं तो आप देख सकते हैं कि इसने एक इस तरह की मुझे फोर पॉइंट सिलेक्शन दे दी है और सारी चीज़ें ख़त्म हो चुकी हैं। वहाँ से आपके पास सिर्फ इतना एरिया नज़र आ रहा है। इसका मतलब ये है कि इसने इतने एरिया को मास्क कर लिया है। मैं इसको अंडू करता हूँ कंट्रोल जेड के साथ, और अगर मैं इस राउंड को, एलिप्स शेप को क्लिक करूँ तो आप देख रहे हैं कि वही इस वक्त जो है मेरे पास राउंड शेप में सिलेक्शन हुई हुई है। इस सिलेक्शन को मैं डिफरेंट जगह पे मूव भी कर सकता हूँ। तो जिस एरिया पे मैं इस वक्त इसको अपने मास्क को मूव कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं कि वो एरिया मुझे विजिबल हो रहा है और उसके अलावा कुछ भी विजिबल नहीं हो रहा। फर्दर यहाँ पर मेरे पास एक ऑप्शन है इन्वर्टेड की। अगर मैं इसको चेक करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि इस वक्त मास्क आपका इन्वर्ट हो चुका है और जो एरिया जहाँ पर आपने उस राउंड को सिलेक्ट किया था सिर्फ वो एरिया नज़र नहीं आ रहा, इन्वर्ट होकर आपको बाकी सब कुछ वीडियो नज़र आ रही है। आप इसको डिफरेंट जगहों पे मूव करके देख सकते हैं।
इन्वर्टेड को अनचेक करते हैं। हमने तो शेप वाइज देख लिया, अभी हम पेन टूल से भी इसको एक्सप्लोर कर सकते हैं। पेन टूल बेसिकली आपको वो ऑप्शंस देगा कि आप अपनी मर्ज़ी की शेप, अपनी मर्ज़ी का मास्क बना सकते हैं। जिस पॉइंट पे आपको जो चीज़ चाहिए, जिस जगह आपने उसको मूव करना है, आप उसको इजीली प्ले अराउंड कर सकते हैं। तो इस मास्क को हम फ़िलहाल करते हैं डिलीट। आप देख सकते हैं मास्क वन ऐड है हमारे पास। मैं यहाँ पर इसको सिलेक्ट करके डिलीट प्रेस करूँगा, मास्क ख़त्म हो गया है। और पेन टूल से मेरे पास यहाँ पर पेन टूल मैंने यहाँ से पकड़ा। ये याद रखिएगा कि ये टाइमलाइन वाला जो आपके पास टूल बार आ रहा है टाइमलाइन के साथ, ये ये वाला पेन टूल नहीं है। आपके पास ओपेसिटी के अंदर एक इसका अपना भी पेन टूल मौजूद है। और इस वक्त मैं जस्ट एक रैंडमली वीडियो को सिलेक्ट कर रहा हूँ। आप देख रहे हैं जहाँ जहाँ मैं क्लिक कर रहा हूँ एक डॉट, एक पॉइंट ऐड होता जा रहा है। आप इसको अंडू कर सकते हैं अगर आपसे गलत डॉट क्लिक हो जाए। और दोबारा जिस डॉट से मैंने शुरू किया था इनको सिलेक्ट करते हुए मैंने जब उस पर क्लिक किया अपने फाइनल डॉट पे, जो कि पहला सबसे डॉट था, तो इसने इसको क्लोज़ कर दिया और मेरे पास एक अपनी मर्ज़ी का मास्क बन चुका है। जी, जितने भी पॉइंट्स आपने ऐड किए थे आप इसको मज़ीद भी चेंज कर सकते हैं। आप देखें जस्ट इनको मैंने पकड़ के सिर्फ इस तरह से मूव करना है तो मैं इनको मज़ीद भी चेंज कर सकता हूँ। मैं ओवरऑल पूरे मास्क को इस तरह मूव कर सकता हूँ। इसको हम प्ले करते हैं। आप देख रहे हैं इस वक्त वीडियो आपकी प्ले हुई है, आपको कुछ भी नज़र नहीं आ रहा, लेकिन आपको सिर्फ जो एरिया आपने मास्क किया था वो आपको नज़र आ रहा है। मास्क की कुछ फर्दर ऑप्शंस भी हम देखते हैं। ये मास्क का पाथ है, अगर आप चाहें तो इसको भी की फ्रेम लगा के एनिमेट कर सकते हैं। हम आगे जाके देखेंगे कि इसको हम किस तरह से चेंज कर सकते हैं। फर्दर आपके पास आ रहा है मास्क का फेदर। इसका मतलब ये है कि आपने जितने भी पॉइंट्स को यहाँ पर अपने मास्क बनाया है, अगर आप इस फेदर को बढ़ाते जाएंगे तो उसको वो थोड़ा सा सॉफ्ट करता जाएगा। और आप देख रहे हैं कि एजेस जो है वो इस वक्त स्मूथ हो चुके हैं, वो बिल्कुल उस तरह का हार्श नहीं है। इसको मैं अगर प्ले करता हूँ अभी तो आप देख रहे हैं कि फेदर के साथ साथ वो एजेस को बिल्कुल सॉफ्ट और स्मूथ करता गया है। फेदर अपनी मर्ज़ी का मैं सिलेक्ट कर सकता हूँ, मैं कम इसकी सॉफ्टनेस कम कर सकता हूँ, ज़्यादा कर सकता हूँ। उसके नीचे मेरे पास ओपेसिटी है मास्क की। आप देख रहे हैं कि अगर ओपेसिटी मैं कम कर रहा हूँ तो वो ट्रांसपेरेंसी उसकी कम कर रहा है, क्योंकि मास्क के अंदर हुआ हुआ जो एरिया है उसकी ट्रांसपेरेंसी को मैं कंट्रोल कर सकता हूँ अगर मुझे कम या ज़्यादा करना है। इसके बाद मेरे पास है मास्क एक्सपेंशन। तो आप देख रहे हैं कि जो शेप मैंने सिलेक्ट की थी इस एक्सपेंशन को बढ़ाने से उसी शेप को वो मज़ीद एक्सपेंड करता जा रहा है, या फिर अगर मैं इसकी वैल्यूज़ कम करूँगा तो आप देख रहे हैं कि वो उसी शेप को मज़ीद कम करता जा रहा है।
और आप चाहते हैं कि बाय डिफ़ॉल्ट ही हो जाए, आप यहाँ से इसको रीसेट करेंगे तो अभी आपके पास ये मास्क इस वक्त यहाँ पर सेट हो चुका है। इसमें आप चाहें तो बहुत डिटेल में भी काम कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे अभी आपके पास ये विंडो का साइज़ आ रहा है, आप चाहें तो आपके पास यहाँ पर जूम करने की ऑप्शन मौजूद है। ये आपके इस कैनवस को या आपके इस प्रोग्राम विंडो को के अंदर जो जितने भी आपके पास वीडियो है इसको वो जूम कर देगा। Let's see मैं इसको 200% करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि आप इन मास्क पे डिटेल में काम कर सकते हैं। यहाँ से फेदर भी मैं रीसेट कर देता हूँ, तो मैं इसको फुल स्क्रीन भी कर लेता हूँ। यहाँ से मैंने इसको 400% पे जूम इन भी किया हुआ है। आप चाहें तो बिल्कुल अपना इसको डिटेल में काम कर सकते हैं जितने एरियाज़ पे आपको काम करना है। और किसी पॉइंट पे आपको लगता है कि आपको यहाँ पर और पॉइंट्स ऐड करने हैं तो आप ऑल्ट के साथ क्लिक करेंगे तो आपके पास फर्दर पॉइंट्स भी ऐड होते जाएंगे। क्लिक करेंगे तो आपके पास फर्दर पॉइंट्स भी ऐड होते जाएंगे। तो ये आपने इसको देखा कि हमने पेन टूल से अपनी मर्ज़ी की सिलेक्शन की। ये सिलेक्शन आप स्क्वायर से, किसी और शेप से या राउंड वाले इससे, एलिप्स से भी कर सकते थे। इसको आप बहुत डिटेल में भी कर सकते हैं, मतलब ये पॉइंट आपके जो आपने जितने ऐड किए हैं ये बिल्कुल आप चाहते एग्जैक्ट भी कर सकते थे। आप इसको यहाँ से जूम इन करके, ये सिर्फ आपकी विंडो को जूम इन करेगा, आप यहाँ से भी इनको सेट कर सकते थे। तो ये काफ़ी आपकी प्रैक्टिस पे, आपकी उस पर डिपेंड करता है कि आप कितना डिटेल में करना चाहते हैं। और मेन चीज़ ये है कि आपने अचीव क्या करना है। हो सकता है आपको सिर्फ इसी विंडो को, इसी वीडियो को आपने किसी लैपटॉप की स्क्रीन पे सेट करना था, या मे बी आपने किसी मोबाइल की स्क्रीन पे सेट करना था, आपने एक्स्ट्रा एरियाज़ वगैरह काट दिया, आपने सिर्फ इतना एरिया ही मास्क किया और उसके बाद आपने इसको वहाँ पर अपनी पोजीशन स्केलिंग वगैरह से एडजस्ट कर दिया। जिस तरह के अभी ये मैंने मास्क किया, आप देख सकते हैं कि आपके पास एजिस बिल्कुल ट्रांसपेरेंट हो गई है। इसको मैं अगर जस्ट इस क्लिप के ऊपर रखता हूँ, आप देख सकते हैं कि इस वक्त मेरे पास सिर्फ वही एरिया आ रहा है जो मैंने मास्क किया था। मैं यहाँ से अपनी मर्ज़ी की इसकी पोजीशनिंग कर सकता हूँ। मैं चाहता तो मेरा मास्क और डिटेल्ड हो सकता था, मतलब मैंने यहाँ पर जो एरियाज़ हैं मैंने उसके हिसाब से उसको मास्क बनाया होता। इन पॉइंट्स को आप देख रहे हैं जो हमने पहले लगाए थे, हम फर्दर आगे भी चेंज कर सकते हैं। तो आप इस वक्त देख रहे हैं इसको मैंने एडजस्ट किया इस एरिया में जहाँ पर आपके पास एम्प्टी स्पेस थी, नीचे वाली लेयर और ऊपर वाली लेयर जो कि मास्क हुई भी है। अगर इस वक्त मैं इसकी मास्किंग जस्ट क्विकली डिलीट करता हूँ आपको दिखाने के लिए कि ये किस तरह का होता, तो आपके पास एक्चुअल फुटेज इस तरह आ रहा होता। और अगर मैं इसकी पोजीशन को भी इस वक्त रीसेट करता तो टोटली वो उसके ऊपर ओवरलैप हो जाती। तो हमने दो चीज़ें की हुई, हमने इसकी पोजीशन भी सेट की हुई और हमने इसमें जो मास्क ऐड किया, अब आप देख सकते हैं कि उसने इसके एजेस को और हमारी सिलेक्ट किया हुआ जितना एरिया हमें सिलेक्ट करना था हमने अपनी मर्ज़ी से उसको मास्क करके सिलेक्ट कर लिया और बाकी एरिया उस वीडियो में से जो उस वीडियो के अंदर मौजूद था वो चला गया। तो ये तो हमने देखी पेन टूल से।
और नॉर्मली आप अपने जो डिज़ायर्ड आउटपुट होती है उसी हिसाब से आप अपने टूल का सिलेक्शन करते हैं कि आपको कहाँ से ओपेसिटी के नीचे जो आपके पास ऑप्शंस हैं वहाँ से आपको करना है। मैं सेम वीडियो को आपके पास दोबारा मास्क करता हूँ और मैं इस मास्क को डिलीट कर देता हूँ। पोजीशन को भी मैंने रीसेट कर दिया और अभी हम देखते हैं कि अगर मैं इसको इस शेप से ही करता तो मेरे पास ये ऑप्शन है, शिफ्ट प्रेस करूँगा तो इस वक्त मैं इसको स्ट्रेट, आप देख सकते हैं इस वक्त मैंने शिफ्ट प्रेस किया हुआ है तो इसको मैं स्ट्रेट लाइन मेरी इस वक्त यूँ यूँ नहीं हो रही क्योंकि मैंने शिफ्ट प्रेस किया हुआ है। इधर से भी ये पॉइंट सेलेक्ट किया, साथ में शिफ्ट भी प्रेस रखा, आप देख सकते हैं इतना मैंने उसको इसके साथ अलाइन कर लिया। इस मास्क को हम एनिमेट भी कर सकते हैं और इसके लिए हमें इसके पाथ को एनिमेट करना होगा। आप देख सकते हैं उसी तरीके से जिस तरह हमने अपनी की फ्रेम एनिमेशन ऑन करनी होती है, हमने यहाँ पर भी हमारे पास ये मौजूद है और हमने इसको सिलेक्ट किया, यहाँ से क्लिक किया यहाँ पर और हमारे पास एनिमेशन ऑन हो गई, की फ्रेम हमारे पास ऐड हो गया। अब मेरे पास ये ऑप्शन है कि मैं इस मास्क को कहीं पर भी मूव करूँ तो एक और की फ्रेम ऐड हो गया और अब ये मास्क जो है इस तरीके से आप देख रहे हैं कि एनिमेट हो रहा है और मैं चाहूँ तो इसको दोबारा की फ्रेम देखें खुद ही ऐड हो गया यहाँ पे। मैं चाहूँ तो इन की फ्रेम्स को थोड़ा सा पास कर लूँ, वो जल्दी जल्दी थोड़ा सा आपको क्विकली नज़र आ जाएगा। ये मास्क आपका देख रहे हैं एनिमेट होकर लेफ़्ट पे गया, अब ये राइट पे गया क्योंकि मैंने इसको राइट पे किया था। अब मैं इसको चाहूँ तो लेफ़्ट पे ले जाऊँ दोबारा और चंद फ्रेम बाद मैं इसको फिर राइट पे ले गया। तो ये तो जस्ट मैंने इस वक्त बेसिक एनिमेशन यहाँ पे की है। आप इसको फ्रेम बाय फ्रेम भी कर सकते हैं क्योंकि मास्किंग में बहुत डिटेल में काम होता है। अगर आप स्पेसिफिक एरियाज़ को टारगेट करते, जिस तरह के इसके हाथ अगर हम देखते कि उठे हैं तो मे बी आपका मास्क इतना डिटेल्ड भी हो सकता था कि वो मास्क जब हाथ उठे हैं उसके साथ साथ फ्रेम बाय फ्रेम आप मास्क को चेंज कर रहे हैं। और अब मेरे पास एक इस क्लिप में से ये सिलेक्ट है और मैं चाहूँ तो इस पर कोई भी ऐसा इफ़ेक्ट लगा लूँ जो मैं यहाँ पर प्रॉक एम्प लगाता हूँ और इधर से जाके मैं इसकी सेचुरेशन ज़ीरो कर देता हूँ। आप देख सकते हैं मैं इसकी ब्राइटनेस कॉन्ट्रास्ट सिर्फ उसी एरिया पे काम कर रहा है जो मास्क है, क्योंकि लेयर में पूरी कर रहा है एग्जैक्टली तो, लेकिन हमारे पास मास्क है तो हमें इस वक्त नज़र नहीं आ रहा।
अगर मैं चाहूँ तो इस सेम लेयर को डुप्लीकेट कर लूँ और मे बी मैं क्या करूँ कि इसमें पूरी इसके नीचे जो लेयर है वो एज it is रहे और ऊपर लेयर पे आपके पास मास्क और इफ़ेक्ट अलग अलग लगे हुए हैं। मैं आपको करके दिखाता हूँ। ऑल्ट के साथ मैं इस लेयर को अगर ऊपर ड्रैग करूँगा और मैं यहाँ पर माउस छोड़ूंगा तो मेरे पास सेम क्लिप ऊपर डुप्लीकेट हो गया है, कॉपी हो गया है। नहीं तो इसका दूसरा तरीका ये भी हो सकता था कि मैं इसको कंट्रोल सी और यहाँ पर कंट्रोल शिफ्ट we use करूँगा ताकि इसके ऊपर ओवरलैप ना हो, और मैं इसको ऊपर एज it is sink कर दूँगा इसके साथ बिल्कुल। तो इस वक्त मेरे पास दोनों लेयर सेम है, सेम मास्क है। अगर मैं नीचे वाली लेयर को सिलेक्ट करूँ, इधर से इसका मास्क डिलीट कर दूँ, आप देख सकते हैं कि इस वक्त उसने इसको पूरा विजिबल हो गया यहाँ पर। और मे बी इधर से जाके, क्योंकि इफ़ेक्ट भी साथ कॉपी पेस्ट हुए थे, इसको मैं डिलीट कर दिया। अब आप देख सकते हैं आपके पास सेम लेयर थी, लेकिन नीचे वाली लेयर में आपके पास नीचे वाली लेयर में आपके पास बेसिकली इस पर कुछ भी इफ़ेक्ट नहीं है और ऊपर वाली लेयर में इतना एरिया हमने मास्क किया हुआ है और आप देख रहे हैं कि ये मास्क ट्रैवल कर रहा है, जहाँ जहाँ ये मास्क मूव कर रहा है उस पर वही इफ़ेक्ट लगा हुआ है जो कि हमने लगाया था ये वाला। अगर हम इसमें चेंजेस भी करें, आप देख रहे हैं कि साथ साथ इसमें चेंजेस हो रही हैं। अगर नीचे वाली लेयर को मैं इस वक्त ऑफ़ करूँ और उसके लिए मैं इसको डिसेबल कर सकता हूँ, राइट क्लिक करूँगा और एनेबल को अनचेक करूँगा, तो आप देख सकते हैं आपके पास ऊपर वाली लेयर सिर्फ इस वक्त चल रही है और उसमें हमने मास्क लगाया था, हमने इस मास्क को एनिमेट किया जो कि आपकी शेप बेसिकली इस तरह से मूव हो रही है, और हमने इस पर एक इफ़ेक्ट भी लगाया था जिस तरह हमने इसका कलर चेंज कर दिया, हमने ब्लैक एंड वाइट कर दिया। तो बेसिकली मास्क लगाने का मकसद ही यही है कि आप अपने सेलेक्टिव एरियाज़ पे काम कर सकते हैं। आप इस पर कोई भी इफ़ेक्ट लगाएंगे तो वो सिर्फ उसी एरिया पे लगेगा जो जहाँ जितना आपने एरिया मास्क किया हुआ है। बेसिकली वो लगता तो पूरे क्लिप पर है, लेकिन आपको उस वक्त विजिबल वो एरिया दिखाएगा जितना आपके पास मास्क एरिया में सिलेक्टेड है। अगर इसकी जगह मैंने कोई और इफ़ेक्ट भी लगाया होता, जिस तरह कि मैं प्रो कैम्प डिलीट करता हूँ और यहाँ से मैं इसके ऊपर ब्लर लगाता हूँ, तो आप देख सकते हैं कि इसने इसको ब्लर कर दिया। और नीचे वाली लेयर को मैं ऑन करता हूँ जो कि as it is same layer थी। अब ये जो ऑन करने से पहले अगर आप देखें तो इस वक्त ब्लैक एंड वाइट की जगह आपके पास पूरी वीडियो ब्लर आ रही है। और ये जो मास्क आपने अपनी मर्ज़ी से बनाया था और फिर बाद में उसको एनिमेट किया था आपने की फ्रेम लगा के, वो इस तरह से कुछ आपको दिखा रहा है। राइट क्लिक अगर मैं यहाँ पे करूँ, इसको एनेबल करूँ, तो इस वक्त आपके पास पूरी वीडियो आ रही है क्योंकि नीचे वाली वीडियो सेम है और उसके अंदर कोई भी इफ़ेक्ट नहीं है। तो इस वक्त वो इतने एरिया को ब्लर दिखा रहा है।
तो ये तो हमने कुछ मास्किंग की ऑप्शंस देखी, यहाँ पर हमने मास्क बनाया, हमने डिफरेंट शेप्स के साथ बनाया और अपनी मर्ज़ी का हमने पेन टूल से भी शेप बना के मास्किंग उसकी की। फर्दर हमने इस पर इफ़ेक्ट भी लगाया, मास्क को एनिमेट भी किया। आपने सारी ऑप्शंस देख ली किस तरीके से आप इसको एनिमेट कर सकते हैं, किस तरीके से आप डिफरेंट इफ़ेक्ट लगा सकते हैं। बड़ी कॉमन एग्जांपल है, अक्सर आप देखें कभी न्यूज़ में आप कभी नज़र आए कुछ एरिया आपको ब्लर नज़र आए, मे बी किसी की फेस आप नहीं रिवील करना चाहते या कोई लोगो कोई चीज़ इस तरह की है जो जिसको आप नहीं विजिबल करना चाहते, मे बी उसको ब्लर किया होता है, तो वो एक्चुअली पूरी विंडो बेसिकली पूरी स्क्रीन आपकी जो है ब्लर नहीं होती, वो स्पेसिफिक एक एरिया ही ब्लर आपको नज़र आएगा। और जिस तरह भी आपने सीखा वो स्पेसिफिक एरिया इसी तरीके से होता है कि आपने उस एरिया को मास्क किया और फिर आपने उस पर वो इफ़ेक्ट लगाया, मे बी अगर आपने ब्लर करना है तो आपने ब्लर का इफ़ेक्ट लगाया और आपने इसी तरीके से इसको प्रोसेस किया आगे। मास्किंग में आपके पास एंडलेस पॉसिबिलिटीज़ हैं, फिल्मों से लेके न्यूज़ से लेके हर जगह मास्किंग का इस्तेमाल होता है। अक्सर कभी कोई इस शॉट में आपकी कोई चीज़ एडिशनल आ जाए, कोई पैच नज़र आ जाए या कोई चीज़ आपको ब्लर करनी है या आपको कुछ उसको फर्दर चेंजेस करनी है, तो आप उस स्पेसिफिक एरियाज़ पे सिर्फ मास्क बनाकर ही उस पर काम कर सकते हैं। तो मास्किंग में आपके पास बहुत सारी पॉसिबिलिटीज़ हैं, बहुत सारी चीज़ें आप कर सकते हैं, बहुत सारे इफ़ेक्ट्स भी आप लगा सकते हैं। इसको प्रैक्टिस करते जाएँ और फर्दर इसको मास्टर करते जाएँ आप।